हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अपनी डेली की इन worksheets को काफ़ी ज़्यादा एंजॉय कर रहे होंगे। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे Class 2 की worksheet number 75, जो कि 21 सितंबर 2021 की worksheet है और आज का सब्जेक्ट है बच्चों Mathematics यानी कि गणित। यहाँ आप अपना नाम लिखेंगे और यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे, ठीक है। तो चलिए हम शुरू करते हैं हमारे पहले प्रश्न से, जो कि है चित्र पहेली। तो आपको चित्र एक और चित्र दो, ये दो चित्र दे रखे हैं और आपको ढूंढना है कि इन दोनों गल-, चित्रों में क्या-क्या गलतियां हुई हैं। आपको कुल चार गलतियां ढूंढनी हैं, ठीक है। तो देखिए पहली गलती क्या है, यहाँ पे बादल बना हुआ है जबकि यहाँ पे बादल नहीं बना। दूसरी गलती, यहाँ पे कुछ तीन चीज़ें रखी हैं जबकि वहाँ पे ये ची-, चीज़ें नहीं रखी हैं। दूसरी गलती क्या है कि यहाँ पे भी वो चीज़ें रखी हैं और यहाँ पे नहीं रखी हैं। और तीसरी गलती क्या हो जाएगी कि देखो इस वाले पहले वाले चित्र में इस जो एनिमल है इसका पैर नहीं दिख रहा है जबकि यहाँ पे इसका पैर दिख रहा है। तो कुल मिलाकर ये चार गलतियाँ इन चित्रों में ब-, करी गई हैं जो आप अपनी कॉपी में लिख देंगे, ठीक है। इसके बाद देखिए बारिश के दिन है, आकाश और अवनी ने बागवानी करने की सोची। बागवानी का मतलब होता है पेड़ पौधे लगाना। उनकी मम्मी लाल और पीले फूलों के पौधे लेकर आई। आकाश ने कहा कि वे हर पंक्ति में दस पौधे लगाएंगे। अवनी ने कहा कि क्यों ना हम हर पंक्ति में अलग-अलग तरह से पौधे लगाएं। तो आकाश ने कहा ठीक है, पर हम एक रंग के फूलों के पौधे एक साथ लगाएंगे। तो क्या हुआ, देखो बारिश का समय था तो आकाश और अवनी ने सोचा कि क्यों ना हम पेड़ पौधे लगाएं, कुछ फूलों को ही उगाया जाए। तो इनकी मम्मी दो तरह के फूल लेकर आई, लाल रंग के फूल और पीले रंग के फूल। तो इन्होंने सोचा कि हम हर एक पंक्ति में अलग-अलग तरह के फूल लगाएंगे, पर ये ध्यान रखेंगे कि एक साथ एक ही रंग के फूल लगाएंगे, ठीक है। अब इससे हुआ क्या, पहली पंक्ति में हम पीले फूलों के पांच पौधे लगाएंगे और लाल फूलों के पांच पौधे लगाएंगे। तो अवनी ने कहा कि दूसरी पंक्ति में हम लाल फूलों के दो पौधे और पीले फूलों के आठ पौधे लगाएंगे। तो देखो यहाँ पे देखो पहली पंक्ति में पांच पीले फूल हैं और पांच लाल फूल हैं। दूसरी पंक्ति जो कि अवनी की पंक्ति है, इसमें सिर्फ दो फूल लाल हैं और बाकी आठ फूल पीले हैं। तो क्या आप बाकी पंक्तियों में अलग-अलग तरीके से लाल और पीले फूल के पौधे लगाकर बताएंगे? तो देखो इन्होंने क्या किया है, पहले में पाँच पाँच किए हैं, दूसरे में दो और आठ किए हैं। आप इसको और थोड़े से चेंज कर सकते हैं, ठीक है। आप कैसे कर सकते हैं वो आपकी मर्ज़ी है। आप तीन लगाएं, चार लगाएं, पाँच लगाएं, छः लगाएं, सात लगाएं, कितने भी लगा सकते हैं। चलो मैं एक यहाँ पे अपने अनुसार हल कर देती हूँ, बाकी आप दो खुद करेंगे, ठीक है।
देखिए अब अगली पंक्ति में आप इस तरीके से क्यारियाँ बना सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने देखा एक, दो, तीन, चार, चार हमने बनाए लाल फूल, ठीक है। और पीले कितने बने? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः बन गए पीले फूल, ठीक है। तो इस तरीके से आप जैसे पहले पाँच और पाँच इन्होंने लिया था, दो और आठ लिया था, मैंने चार और छः ले लिया। आप क्या कर सकते हैं, तीन और सात ले सकते हैं। उसके बाद आप और क्या ले सकते हैं, नौ और एक ले सकते हैं। तो इस तरीके से आप भी अलग-अलग कलर से फूल बना सकते हैं, ठीक है। और इसी तरीके से आज आपकी जो worksheet है आपको कंप्लीट करनी है फूल बना के। बस ये ध्यान रखना कि टोटल जो फूल हैं वो कुल मिला के दस ही बनेंगे, दस से ज़्यादा नहीं बनेंगे, ना ही दस से कम बनेंगे, ठीक है। अब आपके पेरेंट्स के लिए यहाँ पे सुझाव है कि बच्चों को पौधे लगाने तथा उनकी देखभाल करने के लिए प्रेरित कीजिए। हमारे जीवन में पेड़ पौधों के महत्व पर बात कीजिए। तो ज़रूर आप बच्चों को प्रेरित कीजिए पेड़ पौधे लगाने के लिए भी और उनकी देखभाल करने के लिए भी, और पेड़ पौधे हमारे लिए क्यों ज़रूरी हैं ये भी आप बच्चों को ज़रूर बताएं। तो बच्चों ये थी आज की हमारी maths की worksheet. आई होप आपको ये worksheet काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगी होगी। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.